संघर्ष की एक महत्वपूर्ण वृद्धि में दक्षिण Lebanon में लगभग 500 लोगों की जानें गई हैं, जो 7 अक्टूबर को Gaza युद्ध के आरंभ के बाद Israel के Hezbollah के खिलाफ सबसे बड़े हवाई हमले के परिणाम स्वरूप हुई हैं। लेबनानी स्वास्थ्य मंत्रालय ने लगभग 1650 घायल लोगों की रिपोर्ट की है, जिनमें लगभग 100 महिलाएं और बच्चे शामिल हैं। Israel की उत्तरी सीमा पर छोटे मोटे संघर्ष अब रोजमर्रा की बात बन गए हैं, क्योंकि Hezbollah Israel पर सैकड़ों रॉकेट दागता रहता है, यह दावा करते हुए कि उनके क्रियाकलाप Gaza में Israel की सैन्य कार्रवाई का सामना कर रहे फिलिस्तीनी लोगों के प्रति एकजुटता का प्रदर्शन है। अगस्त में स्थिति उस समय और बिगड़ गई जब Hezbollah ने अपने शीर्ष commander Faud Shukr की जुलाई में हत्या के खिलाफ प्रतिशोध लिया। Hezbollah ने Israel के खिलाफ अवधि रहित न्याय का युद्ध की घोषणा की है, हाल के दिनों में 100 से अधिक रॉकेट दागते हुए। लेबनानी सरकार ने Israel और उसकी खुफिया एजेंसी मोसाद पर Hezbollah के सदस्यों को निशाना बनाने वाली एक श्रृंखला के विस्फोटों की योजना बनाने का आरोप लगाया है। Israel का दावा है कि Hezbollah की आक्रामकता को रोकने के लिए किए गए कूटनीतिक प्रयास असफल रहे हैं और अब उत्तरी सीमाओं पर सुरक्षा बहाल करने के लिए पूर्ण युद्ध एक संभावित समाधान के रूप में देखा जा रहा है। Israel की सेना ने दक्षिण और पूर्वी Lebanon में Hezbollah के हथियार स्थलों के खिलाफ अपने हवाई अभियानों को तेज करने की योजना की घोषणा की है, जबकि एक भूमि आक्रमण की वर्तमान में उम्मीद नहीं है। Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने जटिल दिनों की चेतावनी दी और दोहराया कि Israel खतरों का इंतजार नहीं करता, यह कहते हुए हम इससे पहले हैं। लेबनानी लोगों को एक वीडियो संदेश में उन्होंने उन्हें अपनी सुरक्षा के लिए evacuate करने का आग्रह किया, यह दावा करते हुए कि Hezbollah नागरिकों का मानव ढाल के रूप में उपयोग करता है और आवासीय क्षेत्रों में हथियार रखता है। ईरान के राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियन ने चेतावनी दी कि यह संघर्ष अपरिवर्तनीय परिणामों की ओर ले जा सकता है और Israel पर पूरे मध्य पूर्व को युद्ध में खींचने का प्रयास करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा, हम मध्य पूर्व में अस्थिरता का कारण नहीं बनना चाहते हैं, क्योंकि इसके परिणाम अपरिवर्तनीय होंगे। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने बढ़ती हिंसा पर गहरी चिंता व्यक्त की, बढ़ती दुश्मनी के बीच कूटनीतिक समाधान का आग्रह किया। उन्होंने Israel के बमबारी अभियानों और Hezbollah के लगातार हमलों की निंदा की।
ईयू के विदेश मामलों के प्रमुख जोसेप बोरेल ने चेतावनी दी कि संघर्ष क्षेत्र को पूर्ण युद्ध में खींच सकता है, यह कहते हुए, हम लगभग एक पूर्ण विकसित युद्ध में हैं। हम अधिक सैन्य हमलों, अधिक क्षति, अधिक सहायक क्षति और अधिक पीड़ितों को देख रहे हैं। बढ़ती स्थिति के जवाब में अमेरिका ने आगे बढ़ने की रोकथाम के लिए सहयोगियों के साथ ठोस विचारों पर चर्चा करने की योजना की घोषणा की। राष्ट्रपति बाइडेन ने स्थिति के बिगड़ने के कारण Lebanon में तनाव को शांत करने की आवश्यकता पर जोर दिया। प्रधानमंत्री NarendraModi ने न्यूयॉर्क में आयोजित सत्तानवें यूएन जनरल असेंबली सत्र, जिसे भविष्य का शिखर सम्मेलन कहा गया, में भाग लिया, जहां उन्होंने वैश्विक संस्थानों में सुधार की आवश्यकता पर जोर दिया ताकि शांति और विकास को बढ़ावा मिल सके। यह शिखर सम्मेलन 22 सितंबर 2024 को शुरू हुआ, जो यूएन परिसर में विश्व नेताओं की उच्च स्तरीय बैठकों से पहले का समय था। यह शिखर सम्मेलन यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस की चुनौती के बाद शुरू किया गया, जिन्होंने विश्व नेताओं से बहुपक्षीयता की प्रतिबद्धता करने और तेजी से बदलती दुनिया के अनुकूल वैश्विक संरचना के मुद्दों को संबोधित करने का आग्रह किया। अपने दौरे के दौरान पीएम मोदी ने न्यूयॉर्क के लॉन्ग आइलैंड में हजारों समर्थकों को संबोधित करते हुए पिछले दशक में अपनी सरकार की उपलब्धियों और भविष्य की योजनाओं पर चर्चा की, जबकि भारतीय प्रवासी के योगदान को भी उजागर किया। क्वाड देशों की छठी शिखर बैठक में पीएम मोदी, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी अल्बानीज और जापानी प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने डेलावेयर के आर्चमियर एकेडमी में बैठक की। उन्होंने नई तटरक्षक अभ्यास, एक लॉजिस्टिक्स नेटवर्क, विस्तारित समुद्री निगरानी और गर्भाशय ग्रीवा कैंसर के खिलाफ एक परियोजना जैसी कई सहयोगी पहलों की घोषणा की। यूएन शिखर सम्मेलन के किनारे पीएम मोदी ने अर्मेनियाई प्रधानमंत्री निकोल पाशिन्यन के साथ एक शानदार बैठक की, जिसमें उन्होंने चर्चा के प्रति अपनी उत्सुकता व्यक्त की। भविष्य के शिखर सम्मेलन में अपने संबोधन में पीएम मोदी ने कहा, जून में इतिहास के सबसे बड़े चुनावों में भारतीय जनता ने मुझे तीसरी बार सेवा का अवसर प्रदान किया। आज मैं मानवता के एक छठे की आवाज का प्रतिनिधित्व करने के लिए यहाँ हूँ। जब हम वैश्विक भविष्य पर चर्चा करते हैं तो मानव केंद्रित दृष्टिकोण हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। उन्होंने स्थायी विकास और खाद्य तथा स्वास्थ्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के महत्व को उजागर किया। वैश्विक सुरक्षा चुनौतियों का सामना करते हुए उन्होंने कहा, जबकि आतंकवाद वैश्विक शांति के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा बना हुआ है, हमें साइबर सुरक्षा, समुद्री और अंतरिक्ष को भी संघर्ष के उभरते क्षेत्रों के रूप में मान्यता देनी चाहिए। वैश्विक कार्रवाई को वैश्विक महत्वाकांक्षा के साथ संरेखित करना चाहिए। मोदी ने भारत की उपलब्धियों को उजागर करते हुए कहा, हमने 250 मिलियन लोगों को गरीबी से बाहर निकाला है, जो दिखाता है कि स्थायी विकास संभव है। हम इस सफलता को ग्लोबल साउथ के साथ साझा करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने दोहराया कि मानवता की सफलता संघर्ष की बजाय सामूहिक शक्ति पर निर्भर करती है, यह कहते हुए कि वैश्विक संस्थानों में सुधार शांति और विकास के लिए आवश्यक हैं। दिन भर पीएम मोदी ने विभिन्न नेताओं के साथ बैठकें कीं, जिनमें शामिल हैं फिलिस्तीनी राष्ट्रपति महमूद अब्बास, फिलिस्तीन के साथ लंबे समय से चले आ रहे संबंधों को मजबूत करने पर चर्चा की। कुवैत के crown prince Sheikh Sabah Khalid Al Hamad Al Sabah, pharmaceuticals, खाद्य प्रसंस्करण, प्रौद्योगिकी और ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में भारत कुवैत संबंधों को बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा की। नेपाल के प्रधानमंत्री के पी ओली भारत और नेपाल के बीच मजबूत दोस्ती की पुष्टि की। इसके अलावा पीएम मोदी ने न्यूयॉर्क में Massachusetts Institute on of Technology MIT engineering school द्वारा आयोजित एक राउंड टेबल के दौरान शीर्ष प्रौद्योगिकी नेताओं और सीईओ से भी मुलाकात की। बातचीत अभी प्रारंभिक चरण में है और हिस्सेदारी बिक्री के विशेष विवरणों को तैयार किया जा रहा है। सूत्रों का कहना है कि अडानी समूह द्वारा अधिग्रहित हिस्सेदारी का सही प्रतिशत अभी अनिश्चित है, क्योंकि कई विवरण अभी तक अंतिम नहीं हुए हैं। अहमदाबाद स्थित AdaniRealty के वरिष्ठ अधिकारियों की टीम वर्तमान में दुबई, यूएई में स्थित ईमार समूह, जो एक प्रमुख रियल एस्टेट डेवलपर है, के नेतृत्व के साथ बातचीत कर रही है। ईमार इंडिया में ईमार की स्वामित्व की एक भाग को AdaniRealty को बेचने के लिए संभावित लेन देन पर चर्चा करने के लिए प्रबंधन टीमों के बीच बैठकें हो रही हैं। AdaniRealty, जो लगभग 12 वर्षों से काम कर रही है, ने दुबई रियल एस्टेट बाजार में एक महत्वपूर्ण उपस्थिति स्थापित की है। हालांकि कंपनी के खंडीय राजस्व का खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन यह समझा जाता है कि इसके व्यापार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा दुबई के प्रोजेक्ट्स से आता है। उल्लेखनीय है कि आगामी धारावी पुनर्विकास परियोजना भारत में इसका पहला बड़े पैमाने का उद्यम है और कंपनी ने हाल ही में दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में भी विस्तार किया है, जो भारत का दूसरा सबसे बड़ा रियल एस्टेट बाजार है।
ReliancePower के शेयरों में जोरदार तेजी देखी गई है, जिसमें पिछले 11 सत्रों में 49.34 परसेंट की वृद्धि हुई है। हाल ही के एक ट्रेडिंग सत्र में शेयरों में 5 परसेंट की और बढ़त दर्ज की गई, जिससे यह आर एस यू आई सिक्सटीन के नए 52 सप्ताह के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया। इस शानदार उछाल के बाद अब सवाल उठ रहा है कि क्या शेयरों में आगे भी तेजी की संभावना है।